हेलो दोस्तों, मेरा नाम है नकुल पावा और आप देखना शुरू कर चुके हैं REVIEW KING चैनल। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं evion cream के बारे में, जिसके अंदर दोस्तों मेन इंग्रेडिएंट है दोस्तों वो है एलोवेरा और ये विटामिन ई प्रॉपर्टीज़ के साथ आती है। तो चलिए जानते हैं इस वीडियो के अंदर कि आपको इससे क्या-क्या फ़ायदे देखने को मिलते हैं और क्या आपको दोस्तों इस्तेमाल करना चाहिए या नहीं, और किस प्रकार के स्किन टाइप के लिए दोस्तों ये जो है सूटेबल है और किन स्किन टाइप के लिए बिल्कुल भी सूटेबल नहीं रहने वाली है। फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस क्रीम के ऊपर कहीं से भी ये मेंशन नहीं किया गया है कि ये स्किन को लाइट करती है, आपकी स्किन को जो है ब्राइट करती है। जैसा कि आमतौर पर जो है लोगों का कमाना है, मानना है कि काफ़ी लोगों ने उन्हें रिकमेंड किया है ये कहकर कि इसको लगाने से जो आपकी स्किन जो है ब्राइट हो जाएगी, आपकी स्किन लाइटनिंग करती है। लेकिन दोस्तों ऐसा कुछ भी इस ट्यूब पे मेंशन नहीं है। मैं इसे पिछले 20 दिन से इस्तेमाल कर रहा हूँ, मुझे इसका क्या रिजल्ट मिला आपको वो भी बताऊंगा। लेकिन आपको मैं बता दूं कि पूरी तरह से एक मॉइस्चराइजर क्रीम है, यह आपकी स्किन को जो है हाइड्रेटेड रखती है, विटामिन ई प्रॉपर्टीज़ के साथ आती है, जिससे आपकी स्किन के ऊपर अगर कोई भी स्पॉट्स है तो दोस्तों उसे भी आपको धीरे धीरे लाइट करना शुरू कर देती है। अब दोस्तों आपको बता दूं कि इसके अंदर जो मेन एक फ्रेगरेंस आने वाली है वो एलोवेरा की फ्रेगरेंस रहने वाली है, बिल्कुल हल्की हल्की फ्रेगरेंस रहने वाली है, ज़्यादा आपको परेशान नहीं करने वाली। और जब भी आप इसे अप्लाई करेंगे तो बहुत जल्दी जो है आपके स्किन के द्वारा ये सोख ली जाएगी, बहुत ही आसानी से हल्की हल्की मसाज करती है, पूरी की पूरी जो है स्किन के अंदर चली जाती है, आपको कोई चिपचिपापन भी नहीं देती है। अब दोस्तों एक बात आती है कि कौन से स्किन टाइप के लिए सूट करती है। मैं आपको बता दूं कि अगर आपकी स्किन टाइप ऑयली है तो दोस्तों आप इसे बिल्कुल भी इस्तेमाल मत कीजिए। ये खास तौर पर जो है ड्राई स्किन के लिए इस्तेमाल की जाती है। इससे ये जो है आपकी स्किन को जो है लंबे समय तक जो हाइड्रेटेड रखती है और जो ड्राई स्किन वालों के कारण जो है आपको अगर जो है फाइन लाइंस देखने को मिलती है, रिंकल्स दिखते हैं या एंटी एजिंग वाली जो समस्या आती है, बढ़ती उम्र दिखती है, तो दोस्तों ये एंटी एजिंग वाला काम करती है, आपके रिंकल्स को दूर करती है, आपकी स्किन को जो लंबे समय तक हाइड्रेट रखती है और आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। 20 दिन इस्तेमाल करने के बाद दोस्तों मुझे ऐसा फील हुआ है, देखने को लगता है मुझे कि अगर आप इसे क्रीम को इस्तेमाल करते हैं तो दोस्तों ये जो है इंडिया की टॉप मोस्ट जो है बेस्ट मॉइस्चराइजर्स में से एक है, जिसे आप जो है कि एज अ मॉइस्चराइजर जरूर इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन ऑयली स्किन वाले से बिल्कुल भी इस्तेमाल मत कीजिए। दोस्तों अगर आप इस क्रीम को बाय करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको मैं लिंक दे रहा हूँ, आप चाहे तो उसे वहाँ जाकर बाय कर सकते हो। और अगर आपकी ऑयली स्किन है तो ऑयली स्किन के लिए आपको कौन सी क्रीम रहेगी वो भी मैं आपको रिकमेंडेशन में नीचे लिंक दे रहा हूँ, आप चाहे तो उसे वो जाकर परचेस कर सकते हैं, जिससे आपको ऑयली स्किन वालों को भी बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलने वाला है। धन्यवाद।